मैं कि आइपक सिस्टम आप नौमेनिकलेशर के बारे में तो जिसमेंगे उसके कुछ रूर्स तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप अपने चैनल पर नहीं है तो प्लिज़ चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल ऐकन को दबा कर और डि़ू करें दो दोस्तों अगर आप इस organic related कुछ भी और भी information जानने चाहते तो वीडियो के description पे हमारे website के लिंक के वाँ पर जाकर आप article को पढ़ सकते हैं तो चलें दोस्तों आज की इस वीडियो शुरू करते हैं अब दोस्तों अच की वीडियो में बात करेंगे आयू पक शिस्टेम आफ दोस्तों आप नमिनेक लेचर आफ ऑर गनीक अपोर्ट के बारे में अइन इंटरनेशनल युणियन अप्य र आप्लाइट के मिस्ट्री वारे में आयू प तो जो है एक सिस्टम एक मेथड है जो कि जरही हम और नी कॉमपूंट को नेमिंग कर सकते तो एक एक करके रूस देख लेते पर जो रूस है पकू है और या अगर आप में आभर को एक कंपोर्ट दिया गया है जिसमें एवशे रिसे डुष तूय चीने अगर आप को एक सीस्तरी दिया जाता है तो जो है उसके पहलेंट चेन जो है वह है कि एसुरिप्यक SM मंबर अबसेयोट यानि उसके सब सब्सीक्टित अबद अड-बार Holz जो है maximum length और जो है parent chain के length जो है maximum होना चाहिए और जो नेक्ट जो है रोल से वह है identify the parent functional group with highest order of preference नहीं जो है functional group जो है identify the parent functional group नहीं पेरेंट पेरेंट जो functional group है उसको identify करना है और जो next है तर्ड है तर्ड जो है रोल से वह है identify the side chain ने अपको side chain जो है अगर एक group दिया गया है उसके side chain जो होता है उसका identify करना है the carbon chain which are not in the parent chain but are branch from it यह आपको एक compound दिया जाता है जिसके जो है side chain का आपको identify करना है जो कि parents and parent chain नहीं होगा जो आपको side chain को identify करना है जो कि ब्रांट chain है और जो फोर जो फोर रोल्स है identify the remaining functional group functional group will be grouped together in alphabetical order यानि अगर आपको एक compound दिया जाता है तो उसके जो है functional जो है सभी functional group का आपको identify करना है और वही functional group का आपको जो है alphabetical order में यह करना है grouped करना है और जो next है identify double and triple bond तो उसके जो double of triple bonds होता है उसको identify करना होता है और है numbering the parent chain is done and follow the rules जो है parent chains को numbering कैसे करना है तो उसके लिए कुछ rules है जैसे has a lowest number on the carbon which are the which are the substitute is directly attached अनि अगर जो है एक compound दिया गया है जिसके lowest number of carbon जो होता है जो कि directly attached होता है उसके साथ उसको पहले mention करना होता है has the lowest number of carbon adjacent to the multiple bond and your lowest lowest number of carbon होता है जो some carbon को one two three four represented करते है तो उसके जो lowest number होता है carbon उसके जो है multiple bond के एड़ेसंस होता है उसका में पहले रप्रेस्ट करना है and has the lowest number of prefix जो है उसके suffix prefix जो हम लास्ट वीडियो में डिसकस किये तो जो prefix होगा यानि उसके जो components के पहले आता है prefix तो उसको हम lowest numbers से रप्रेसेंट करेंगे पर example अगर आपको एक components दिया जाता है और शेस्ट्री च जो च होगा जो कि second position है सीस्ट्री फर्स पोजिशन नेक्स्ट है च जो कि second position उसके साथ एक मिटल गुरुप एटा जोगा फिर होगा सीस्ट्री और जो बिदल में फोर पोजिशन होगा उसमें एक मिटल गुरुप याड़ होगा तो उसे हम 2,4 dimethyl pentane से रप्रेसेंट करेंगे ना की 4,2 dimethyl pentane अब हम देखते हैं जो नेक्स्ट जो रूल से वह है नंबर इंटो दा वेरियस सब्सिटूट्स एंड बोंस इस दन इफ देर इस मोर दन वन सेम ताइप्स अब सब्सिटूट्स डबल बॉंड इस प्रिजन प्रिफिक्स लाइट डाइट डाइट पर एग एक कंपॉंस दि सब्सिटूट्स याड होता है तो उसे हम डाइट ट्राइए यर्फ है तरी फ्रेक्ट तरी आगर दो हो गा तुसे घर ट्रेशल डाइच से रप्रिसेंट करेंगे तीन होगा तो से हम ट्राइच से रपी हेजर देंटि नेट पर एक्जमपल अगर एक कंपॉंड्स है जैसे CS3 CS2C जो है तर्ड पोजिशन जो होगा उसमें दो मिधाल ग्रॉप याड़ होता है और जो नेक्स्ट है CS2 CS3 तो से हम कहेंगे जो है 3,3 डाइम में थाइल पैंटन से रप्रेशनेट कर सकते हैं और जो नेक्स्ट है वह है एक नमबर रोल्स वह है डबल बॉंड डबल बॉंड कम इन से भी कहते हैं तो डबल बॉंड इस राइट एन बीफोर ट्रिपल बॉंड वाइं तो अगर एक कंपॉंड से जिसमें तो इसे हम पहले जो डबल बॉंड होता है उसे हम पहले मेंचिन करेंगे ट्रिपल बंड को लास्ट में और जो लास्ट रूल है वह स्वारी जो है 9 नमबर रोल से है वह है दे नमबर आप दा साइट चैन विल बी गृूप्ट इन असेंडिंग और एंड राइटन बीफोर और यह एक कंपोउंड दिया गया है जिसके साइट चैन है तो साइट चैन को असेंडिंग और से रप्रेशनेट करेंगे पर एंपल वन जिसमें अगर फ़र्स पोजिशन या फिर सेकंड पोजिशन दोनों में दो मिधाल ग्रूप याड है तो इसे काम 1,3 डाइम इधाल ब μεiques और कॉम्स बीट्विन नमबर फर एक्जमपल अगर हम एक कंपोउंड को दिया गया है तो जिसके अलग-अलग पौजिशन में फंक्षम ग्रूप या फिर मिधाल ग्रूप या फिर ल Terrain य में बंग होता है तो जो नंबर निंगा नंबर के बीच में हम उसमें जो है को म का यूज करेंगे जैसे 2,5,6 और जो फंक्शनल ग्रूप जो आम फंक्शनल ग्रूप या फिर जो दूसरे तरिके का साइट चेन यूज करते हैं दिनेम्स आप दे स्ट्रेट चेन सैचुरेटेड़ाइडरोकरबन अप्टू 10 करबन एंचेन और शोन यह सफिक्स एन इस एड फरेग्जमपल अलकेन 1C अगर सैचुरेटेड़ होगा तो जिसमें हम 1 to 10 अगर अप्रेजनेट करेंगे तो जिसमें के लास्ट में हम उसे एएन से रपरेजनेट करेंगे अगर वह मिधायल होगा वैक फिर वन पोजी वन कर बन होगा तूसे मिधेन कहेंगे दो करबन चेन होगा तो समेंगे इतहीएन फ्रोपेन फोर्ट होगा तो तो पेंटेन शीक्स डेक्जम हैवेन यह फ्रेजन होगा तो डेकन यह अगर एक लंबा जो है चेन होगा करबन जो है और कंपाउंड्स तो उसके अगर कितने जो है फॉर एक्जांपल उगर उसके सिक्स कारबन चेन होगा तुसी उसके जो जो है सफिक्स में हम एनी से रेप्रेजेंट करेंगे तो दुस्तों उम्मीद करता हो कि जो आई पिक सिस्टम का जो रूल से वह आपको पसंद आया होगा अ